बिस्मिल्लाहिर्वाह्मालिर्वाहिम असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग उमीद है स्टडी में मसरूफ होंगे मैं महुमदाबास अपने यूट्यूब चैनल महराबास एजुकेशन ट्यूब मैथ के साथ और आपके लिए मैं इंपोर्टेंट लेक्चर्स की वीडियोज यूट्यूब पर लोड करता हूँ फिजिक्स और मैथिमेटिक्स नाइन्थ और टैन्थ क्लासेज इसके अलावा फसी फस्ट इयर मैथिमेटिक्स इन तमाम सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स की वीडियोज यूट्यूब पर लोड की जाती है अच्छी फॉर्म में हाल करके आज कल हमारे फिजिक्स और मैथिमेटिक्स नाइन्थ और टैन्थ क्लास के MCQs यानि मल्टीपल चाइस क्वेस्ट्चन्स मुंत्खेब करने वाले सवालात चाल रहे हैं जो फिजिक्स में 12 मार्क्स का 12 नंबर का पेपर होता है MCQs का यानि टोटल नंबर 60 है उनमें से 12 नंबर मल्टीपल चाइस क्वेस्चन्स के हैं और मैथ के अंदर ये पेपर 75 का होता है और उसमें से 15 नंबर 15 मार्क्स MCQs के हैं तो आज फिजिक्स 10 ख्लास इसका आखरी यूनिट यूनिट नंबर 18 अटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स उसके MCQs करने जा रहे है तो आज की वीडियो के साथ ही फिजिक्स के 10 ख्लास के MCQs कम्प्लीट हो जाएंगे हमारे कुछ लेक्चर्स जो सबजेक्टिव हैं वो रहते हैं इन्शाल्ला इसके बाद वो भी शुरू हो जाएंगे लेकन जो करन्ट अलेक्टिसिटी वाला चैप्टर है चैप्टर नंबर 14 वहां तक सबजेक्टिव भी कम्प्लीट हो चुके हैं हमारा जो चैप्टर नंबर 15 था वो चाल रहा था कि दर्म्यान में मेरे माइड में आया कि क्यों ना पहले MCQs को मकमल कर दिया जाए ताके इन 12 नंबर्स और 15 नंबर्स की तियारी भी साथ साथ हो सके तो चलते हैं फिजिक्स 10th क्लास यूनिट नंबर 18 के MCQs की तरफ फाइनल पेपर में आपका MCQs में से कोई नंबर जाया ना हो जाए तो बास जगों पे अप्टू डेट और बुक के MCQs मिलते जुलते होते हैं या सेम होते हैं लेकन जो डिफ्रेंड होते हैं उनको तो हार सूर्थ में किया जाता है तो चलते हैं MCQs की तरफ लेकनों से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी ताक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या मेरे नए व्यूवर हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें जो रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पर उंगली दबा दें बेल आइकन क्लिक कर दें ताके आने वाली वीडियो जो आने वाले दिनों में बहुत वेर इंपोर्टेंट वीडियो आने वाली हैं बहुत एहम लेक्चर्स होंगे उनका नोटिफकेशन आपको मिलता रहे अपने दोस्तों को ये लिंक और वीडियो शेयर किया करें ताके ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स का फाइदा हो सके तो बुक से चूज़ दा कुरेक्ट आंसर mcqs number one है isotopes are atoms of same element with different चार option है atomic mass, atomic number, number of protons, number of electrons atomic number या number of protons तो same होते हैं तो कौन सी चीज़ different होती है वो atomic mass होता है या atomic mass number तो यहां atomic mass लिखा हुआ है option A में लिखा हुआ है इसलिए हमने A को circle कर दिया है क्योंके यही different है mcqs number two one of the isotopes of uranium is 238,92 यानि mass number 238 है और atomic number 92 है the number of neutrons number of neutrons find करने का formula है dear students A minus Z A mass number है और Z atomic number है तो 238 में से 92 को subtract करें 6 यानि 8 में से 2 माइनस करें 8 में से 2 माइनस करें तो dear students mcqs number 3 which among the following radiation has more penetrating power तो dear students gamma particles या neutron होते हैं जिनकी penetrating power सबसे ज्यादा होती है तो देखते हैं आलफा पार्टिकल्स हैं नहीं gamma rays है alpha particles है all the same नहीं same तो नहीं होती तो gamma rays या दूसरे लफजों में neutrons जिनकी penetrating power सबसे ज्यादा होती है तो यहाँ option B में gamma rays लिखा हुए इसलिए B को हमने circle कर दिया है mcqs number 4 है what happens to the atomic number of an element which meets one alpha particles तो जब alpha particles निकलते हैं तो dear students alpha particles दार असल edge e 4 2 होते हैं तो किसमे कमी atomic number में 2 की कमी हो जाती है तो देखते हैं atomic number decreased by 2 यह लिखा हुए option C में decreases by 2 तो atomic number में 2 की कमी हो जाती है और mass number में 4 की चुक्ए उसने atomic number में कहा इसलिए हमने C option पर circle का दिया क्योंकि यहाँ लिखा हुए decreases by 2 mcqs number 5 है the half life of a certain isotope is one day what is the quantity of the isotope after two days तो formula half life का half life is equal to 1 over 2 की power T और यहाँ T 2 days हो गया तो 2 की power 2 तो 1 over 4 तो option है हमारे पास a है one half b है one quarter और c है one eight और d में लिखा हुए none of these तो b में लिखा हुए one quarter यानि one over four तो देखते हैं जी a one half b में one quarter तो b को हमने circle कर दिया क्योंकि यही हमारा correct answer है formula हमारा होता है one की power one over two की power t यहाँ t2 है तो one over two की power two one over four आ जाता है आगे है mcqs नंबर six mcqs नंबर six में है when uranium 92 ejects a beta particle how many protons will be in the remaining nucleus 89 protons 90 protons 91 protons और 93 protons तो dear students जब एक beta particles निकलता है तो उसकी वज़ा से चुके beta particles जब निकलता है तो एक electron खारज होता है electron खारज होने का मतलब के एक हमें proton add करना पड़ेगा और एक subtract भी करना पड़ेगा तो इस तरह protons में एक increase होगी और वो 92 से 93 हो जाएंगे जो के D में लिखा हुआ है तो D is the correct answer इसलिए D को हमने dear students circle कर दिया है जी तो MCQs number 7 है release of energy by the sun is due to तो सूरज के अंदर जो सबसे ज्यादा reaction होता है dear students वो fusion का होता है तो nuclear fusion की तरफ देखते हैं पहले में लिखा हुआ A option में nuclear fission दूसरे B में nuclear fusion तो B is the correct answer B के गिर्द हमने circle कर दिया है MCQs number 8 है when a heavy nucleus splits into two lighter nuclei the process would be energy release होगी कौन सी energy nuclear energy तो option A में लिखा हुए release nuclear energy तो option A को हमने circle कर दिया यही correct answer है MCQs number 9 है the reason carbon dating works that A. plants and animals are such strong emitters of carbon यह तो इस वक्त होता है जब वो जिन्दा होते हैं B. after a plant or animals dies it stops taking in fresh carbon C14 यह correct answer है carbon को carbon dioxide की सूरत में लेना यानि photosynthesis या किसी और form में लेना छोड़ देते हैं और यही best answer है इसलिए B को हमने circle कर दिया है तो dear students इस इस तरह हमारे book के MCQs complete हुए अब आपको नीचे नजर आ रहा होगा paper number 9 physics chapter wise नीचे unit 18 भी लिखा हुआ है atomic and nuclear physics maximum number 12 तो अब हम चलते हैं इसी chapter number 18 के up to date MCQs की तरफ और इनको भी complete करते हैं जी dear students MCQs number 1 है the isotopes of hydrogen in number R तो जो option दिये गया है वो A में 3 है B में 4 है C में 2 है यानि 2 है और D में 1 है तो dear students hydrogen के isotopes हमने chemistry में 9th class के अंदर भी पढ़े थे और इधर physics में भी पढ़ लिए तीन isotopes हैं उनके नाम है proteum, deuterium और treatium तो A option में 3 लिखा हुआ है इसलिए हम A को circle कर देते हैं A is the correct answer आगे MCQs number 2 है लिखा हुआ है the half life of radium is 226 तो ये radium 226 है इसकी half life हमने बतानी है जब इस chapter के side में बने हुए tables को हम देखेंगे तो मुख्लिफ elements की half life लिखी हुई है तो जो इसकी correct है A में लिखा हुए 4000 years B में लिखा हुए 2800 years C में लिखा हुए 16 यानि 1620 years D में 5730 years तो टेबल के मताबक जो इसके लिए radium के लिए correct answer है MCQs number 2 का वो है 1620 years 1620 years इसलिए C को dear students हमने circle कर दिया MCQs number 3 यादा half life of cobalt is cobalt 60 है तो इसकी half life 30 years होती है option देखते हैं A में 40 years B में 50 years C में 20 years और D में लिखा हुए 30 years तो MCQs number 3 half life of cobalt correct answer is D D जहां 30 years लिखा हुआ है तो हम D को circle कर देते हैं इस तरह जी MCQs number 3 कंप्लीट हुआ MCQs number 4 है to diagnose the brain tumor it is used तो cobalt 60 को इस्तमाल करते हैं देखते हैं option में cobalt 60 A में IOTEIN 133 B में Phosphorus 32 C में लिखा हुआ है cobalt 60 तो C को हम circle कर देते हैं और C is the correct answer cobalt 60 जी आगे MCQs number 5 है half life of carbon 14 in years is तो dear students यह भी जाब टेबल से देखें जो साइट पे हैं तो यह जो कारपन 14 है इसकी half life है 5730 years अब हम option देखते हैं जो 4 option लिखे हों इसके लिए A है 5730 years B है 5740 और C है 5750 और D में लिखा हुआ है 5760 years तो टेबल के मताबक जो कारपन 14 है आइसोटोब है कारपन का उसकी जो half life है वो है 5730 years और इदर option A में यह लिखा हुआ है इसलिए A को हमने circle कर दिया है तो dear students आगे हमारा MCQs number है 6 इसमें लिखा हुआ है the number of neutrons in treatium तो treatium एक proton हो गया एक electron हो गया लिखा हुआ है H31 तो proton तो चुँके hydrogen के जितने भी isotopes हैं यह hydrogen का तीसरा isotope है protein, deuterium, treatium तो इसमें दो proton एक proton, एक electron और दो neutron होते हैं nucleus के अंदर एक proton और दो neutron होते हैं तो हम देखते हैं यह option में क्या लिखा हुआ है A में लिखा हुआ है 1 B में 2 लिखा हुआ है तो यह 2 इस दा correct answer इसलिए हमने B को circle कर दिया और यही हमारा correct answer है dear students, MCQs number 7 है the half life of lead is तो जब table से side information से देखते हैं तो lead की half life 10.6 hours है तो देखते हैं table इधर क्या लिखा हुआ है option में A में ही लिखा हुआ है 10.6 hours इसको circle कर देते हैं it is the correct answer MCQs number 8 है the temperature at the center of the sun is third year students यह जो है ना आपकी book के अंदर chapter number 18 का एक जो topic है ना fusion reaction नहीं, fusion तो वहाँ सूरज के बारे में लिखा हुआ है sun के बारे में लिखा हुआ है क्योंकि sun के अंदर भी fusion reaction होता है तो sun के अंदर जो उसके center का जो temperature होता वो होता है 20 million Kelvin 20 असल M के इदर लिखा हुआ है 20 M के M मीन million और 2 M के 24 M के और 25 तो यह सूरज के center पार sun के center पार जो temperature होता है वो होता है 20 million Kelvin A में लिखा हुआ है इसलिए dear students हमने एक और circle कर दिया है आगे है MCQs number 9 in uranium 235, 92, 92 is the number of protons यह number of protons होते है या किसी item का atomic number होता है तो option देखते हैं लिखा हुआ है protons A में B में neutrons C में protons add neutrons D में neutrons add electrons तो तो चूँके 92 number of protons है इसलिए A जो है correct answer है A को हमने circle कर दिया MCQs number 9 के लिए आगे है MCQs number 10 लिखा हुआ है what happens to the atomic number of an element which ejecta beta तो जब beta eject होता है तो atomic number में A का जाफा हो जाता है increase by 1 देखते हैं A option में लिखा हुआ increase by 1 तो A को हमने circle कर दिया इसी तरह का एक MCQs इसी से मिलता जुलता बुक पर भी था तो इस तरह हमारा MCQs number 10 भी complete हो गया है जी तो dear students MCQs number 11 और 12 रह गया तो फिर आपसे request है कि ज़रूर वीडियो बार बार देखा करें ताकि आपकी त्यारी अच्छी हो सके लेकर चैनल की सब्सक्रिप्शन खुद भी करें अपने दोस्तों को भी कहें और जो students आज कल पढ़ रहे हैं 10th class के अंदर उनको ये लिंक भी शियर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा students का फाइदा हो सके तो MCQs number 11 है during the fission reaction 1 kg of uranium 235 amount of energy तो ये जो amount of energy होती है ये भी उदर fission reaction में लिखा हुआ है ये होती है round about 6.7 into 10 की पावर 11 जोल देखते हैं 6.7 into 10 की पावर 11 जोल तो ये C option में लिखा हुआ है 6.7 into 10 की पावर 11 जोल C is the correct answer आगे है जी MCQs number 12 है up to date का last MCQs है और आपकी 10th class की physics का भी आखरी MCQs है इसके बाद चंगी पुनियातों पर त्यारी हमारी शिरू हो जाएगी कैसे करनी है वो भी इंशालला आपको आने वाली वीडियोς के अंदर बताया जाएगा और आप त्यार हो जाएँ ज्यादा ज्यादा त्यारी करनी है इंशालला अगर मेरे बताय हुए pattern पर आप त्यारी करेंगे तो आप बहुत अच्छे नमबर ले जाएगे तो MCQs number 12 है Half Life of Hydrogenies तो ये होती है round about 12 years तो देखते हैं A option में लिखा हुए 12.3 B में तो 5,007 30 years है C में 30 years है D में 2.85 तो ये 12.3 जो है इस दा correct answer इसलिए हमने A के गिर्द circle कर दिया तो dear students इस तरह अप्टू डेट के MCQs और book MCQs complete हुए आइंदा मिलेंगे नई वीडियोस के साथ दौआ में याद रखिएगा अल्लाँ हाफिज